34 की राजनीत में भूचाल लाने वाले प्रदेश के स्वास्त मंत्री टीयस सिंग देप का बयान सामने आया है उन्होंने कहा कि पंचायत विभाग में वे काम नहीं कर पा रहे थे इसलिए स्थीपे के अलावा कोई और बिकल्प नहीं था बिधायक कोई द्वारा कारवाई की मांग कोई सवाल पर टीयस सिंग देप ने कहा कि उन्होंने स्थीपे से पहले प्रदेश प्रभारी प्याल पुनिया से बात की थे और राज के मुक्ष्वंत्री को भी तीन बार फोन लगाया था लेकिन ना तो मुख्यवंत्री ने फौन उठाया और ना है उनका कॉल बेक किया इसके साथ ही उन्होंने कहा कि वे विभाग में काम नहीं कर पा रहे थे इसलिए इस थीपे के अलाबा कोई और विकल्प नहीं था अगर उनको लगता है कि ये अनुसाशन हिंता है तो उनको स्वतनता है अपनी राय रखने का मैंने अपनी मन्शा उस पत्र के माध्यम से व्यक्त की थी केंद्र के पंचायती राज मंत्री 36 गड़ाय थे